हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों whatsapp par bina number save kiye message kaise karte हैं। मतलब कि दोस्तों अगर आपको व्हाट्सएप पर किसी को मैसेज करना है, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि उसका नंबर नहीं सेव करें तो आप मैसेज कर सकते हो व्हाट्स बिना नंबर सेव किए, ठीक है। आपको करना कुछ नहीं है, बहुत आसान तरीका है। बस आपको क्या करना है उसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी लंबा प्रोसेस नहीं करना है, बस नहीं करना है, बस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। तभी वीडियो आपको अच्छे से समझ में आएगा, तभी दोस्तों आप मैसेज करना सीख सकते हो बिना नंबर सेव किए, ठीक है। तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ। मेरा नाम Saurabh है और आप देख रहे हैं Saurabh Gond Tech. तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इधर से मैं अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो इधर से मेरा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अब आपको सर्च वाला ऑप्शन दिख रहा है, आपको उसमें सर्च करना है। दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर सर्च क्या करना है, H double T P S, ठीक है। आप देख सकते हो H double T P S. उसके बाद आपको डबल कॉमा देना है, ठीक है। तो इधर से मैं डबल कॉमा दे देता हूँ। उसके बाद आपको डबल स्लैश देना है, ठीक है। तो इधर से डबल स्लैश भी दे देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या लिखना है, डब्ल्यू ए लिखना है, ठीक है। तो इधर से डब्ल्यू ए लिखने के बाद दोस्तों आपको एक डॉट लगाना होगा, ठीक है। इधर से मैं एक डॉट दे देता हूँ। डॉट लगाने के बाद दोस्तों मी लिखना है, एम ई, ठीक है। तो इधर से आप देख सकते हो मी लिख दिया मैं। उसके बाद दोस्तों आपको एक स्लैश और लगाना है, ठीक है। तो इधर से स्लैश लगा दिया। अब आपको क्या लिखना है, इधर 91 लिखना है, ठीक है, 91। तो आप देख सकते हो इधर से 91 मैं लिख चुका हूँ। आप देख सकते हो ऊपर कैसे लिखा है, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो इसके बाद अब दोस्तों आपको जिसको भी मैसेज करना है उसका नंबर यहाँ पर एंटर करना है। तो इधर से मैं नंबर एंटर कर लेता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ जो 91 लगा ये क्यों लगा है। तो दोस्तों हर कंट्री का अपना अलग अलग कोड होता है। जैसे आप, मैं एग्जांपल बताता हूँ, आप किसी के यहाँ भी कॉल करते हो तो ठीक है, जब आप नंबर डालते हो तो ऑटोमेटिक जब कॉल लगता है तो 91 लिख जाता है, किसी के नंबर के आगे लिख जाता है, चाहे कहीं पर भी कॉल करो, ठीक है, मतलब इंडिया के अंदर। तो ये कंट्री का कोड होता है, इसलिए दोस्तों आपको इसको लिखना ज़रूरी है 91। उसके बाद दोस्तों आपको नंबर डालना है जिसके यहाँ आपको मैसेज करना है। तो इधर से मैं नंबर लिख लेता हूँ। नंबर लिखने के बाद दोस्तों आपको इसको सर्च कर देना है। तो इधर से मैं सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इधर से ये कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो शेयर ऑन व्हाट्सअप लिखा हुआ है और नीचे आपको इधर लिखा हुआ chat on WhatsApp with number लिखा हुआ है, ठीक है। इधर आपका नंबर लिखा हुआ है जिसके साथ आप चैट करना चाहते हैं। उसके नीचे कंटिन्यू टू चैट लिखा हुआ है दोस्तों, आपको उस पर क्लिक करना है। तो दोस्तों इधर से मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो इधर क्लिक करने के बाद आपको इधर ऑप्शन आ जाता है। आपको मैं, मैं दोस्तों दो व्हाट्सअप यूज़ करता हूँ, इसलिए मेरे सामने ऑप्शन आया है। आप जैसे ही उस पर कंटिन्यू टू चैट पर क्लिक करोगे आपका डायरेक्ट व्हाट्सअप खुल जाएगा। तो जैसे मैं इधर से इस वाले एक व्हाट्सअप पर क्लिक कर लेता हूँ, किसी वाले पर भी, इधर से मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपका व्हाट्सअप खुल चुका है। आप तो पहले नंबर देख लो, ठीक है। इस पर नाम कुछ भी नहीं लिखा है, ठीक है। आपको सेव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये बिल्कुल भी सेव नहीं हुआ है, ठीक है। आप इधर से मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो पहले मैं इधर से इसको मैसेज कर लेता हूँ, ठीक है। आप नंबर देख सकते हो, इसका पहले नंबर देख लो, ठीक है। अब मैं यहाँ से बैक होकर व्हाट्सअप में चल के दिखाता हूँ आपको। तो इधर से मैं बैक हो गया। अब मैं व्हाट्सअप ओपन करता हूँ।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स इधर से आ चुका है, ठीक है। इधर से देख सकते हो व्हाट्सअप में भी आ चुका है मेरे, तो इधर से आप देख सकते हो, ठीक है, ये मेरे व्हाट्सअप में भी आ चुका है इसका नंबर। तो दोस्तों इस तरह से आप इसको मैसेज कर सकते हो, बिना नंबर सेव किए किसी को भी मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीका था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। तो दोस्तों अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।